हेलो स्टूडेंट, क्लास ट्वेल्थ में पढ़ने वाले उन सभी स्टूडेंट को मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि अब आप लोगों के पास टाइम बहुत कम बचा है, इसलिए जितनी भी तैयारी आप लोग कर सकते हो अपनी मेहनत के साथ पूरी तैयारी कर लीजिए, क्योंकि टाइम ख़त्म होने में पता नहीं चलने वाला। जी हाँ, अक्टूबर स्टार्ट हो चुका है, नवंबर कब आ जाएगा, दिसंबर कब ख़त्म होगा, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम की डेट आप लोगों की आ जाएगी, उसमें आप लोगों को थर्टी मार्क्स जो दिए जाएंगे प्रैक्टिकल के, वो एग्ज़ाम में दिए जाएंगे। और ध्यान रहे, एग्ज़ाम में जो भी थर्टी मार्क्स आप लोगों को मिल रहे हैं आप लोगों की एक्टिविटी पर मिलेंगे, मतलब ऑनलाइन और ऑफलाइन जितना आप लोगों ने पढ़ा है उसको देखते हुए आप लोगों को थर्टी मार्क्स में दिए जाएंगे। इसलिए ध्यान रखें, जो भी एग्जामिनर आप लोगों के स्कूल में आएगा वो आप लोगों से कुछ ना कुछ क्वेश्चन ज़रूर पूछेगा, मतलब वाइवा वॉइस क्वेश्चन को पूछने के बाद वो जब तक सेटिस्फाइड नहीं होगा आप लोगों की पढ़ाई से, तब तक वो आपको नंबर देने वाला नहीं है। इसलिए अपने दिमाग से एक भ्रम जो है कि स्कूल नंबर दे देगा आप लोगों को, ये बिल्कुल निकाल दीजिए। स्कूल से आप लोगों को एक भी नंबर मिलने वाला नहीं है। ध्यान रखिएगा, इंटर बोर्ड में एग्जामिनर आता है जो आप लोगों का मूल्यांकन करता है और देखता है किस प्रकार से आप लोगों ने तैयारी स्कूल में रह के की। अब स्कूल तो खुले नहीं है, इसलिए ऑनलाइन पढ़ाई जितनी भी आप लोगों ने की है उसका फीडबैक टीचर उस एग्जामिनर के सामने रख देगा और कहेगा किस प्रकार से आप लोगों ने तैयारी की, इसमें कौन-कौन से स्टूडेंट हैं जिनको थर्टी आउट ऑफ थर्टी दे देना चाहिए, ये बताया जाएगा। वो किसके द्वारा बताया जा सकता है? सिर्फ और सिर्फ टीचर के द्वारा। इसलिए अगर आप लोग कामचोरी दिखा रहे हैं ऑनलाइन एक्टिव होने में, तो आप लोगों के लिए समस्या आ सकती है तब जब एग्जामिनर आपके स्कूल में आपको मार्क्स देने, देने के लिए आएगा। बिल्कुल समझ में आ गई बात। चलिए बात करते हैं अब क्या करना है। Half yearly exam की तैयारी आप लोगों को कराई जा रही है, इसलिए आप लोग Half yearly exam के पेपर्स में ऑनलाइन एक्टिव रहिए। और एक्टिव रहना ही नहीं है, पेपर को सॉल्व भी करना है। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। घबरा जाएंगे तो आप लोग बोर्ड का पेपर कहीं ना कहीं गलत करके आ सकते हैं। इसलिए ये जो Half yearly exam की तैयारी आप लोगों को कराई जा रही है, कई तरह के क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन बोर्ड के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इसलिए क्वेश्चन देखिए, नहीं आता घबराइए मत, छोड़ दीजिए, जो आता है उसको करिए और जो नहीं आता है उसके लिए तैयारी ही तो करनी है, वही तैयारी कीजिए, घर पे बैठ के कीजिए, स्कूल आके अपने डाउट को पूछिए। और वैसे भी स्कूल खुलने वाला है, इसलिए परेशान होने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। चलिए बात करते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे गए Half Yearly Exam में होने वाले जो क्वेश्चंस होंगे, हो सकता है उनमें से ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएं, लेकिन कोई गारंटी नहीं है। इसलिए सारे क्वेश्चन जो भी आप लोगों को आज प्रैक्टिस टेस्ट में पूछे जा रहे हैं उनको सॉल्व कर लीजिए। पहला क्वेश्चन सिंपल पूछा गया है, mention the advantages of selecting pea plant for the experiment by the Mendel. Mendel के बारे में तो सबको पता है, फादर ऑफ जेनेटिक्स, क्लियर है। इसका मतलब ये भी पता होगा आप लोगों को मेंडल के तीन एक्सपेरिमेंट जो कि जेनेटिक्स इनहेरिटेंस से रिलेटेड थे, तो लॉ ऑफ इनहेरिटेंस जिसको आप लोग जानते आए हो कौन-कौन से थे, याद कीजिए। अगर याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद आ रहा तो मैं बता देता हूँ। लॉ ऑफ डोमिनेंस था, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन था और लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट था। ये तीन एक्सपेरिमेंट मेंडल ने बताए थे। समझ में आ गई बात। मोनो हाइब्रिड क्रॉप समझाया था, डाई हाइब्रिड क्रॉप समझाया था, लेकिन क्वेश्चन में ऐसा कुछ भी पूछा नहीं जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है, मेंशन करना है सिर्फ और सिर्फ advantages of selecting pea plant of experiment by Mendel. Mendel ने अपने एक्सपेरिमेंट मटर के पौधे पे क्यों किए, उसी का एडवांटेजेस लिख देना है। उठाइए पेन और क्या करिए, कॉपी में लिख डालिए जितने एडवांटेजेस आप लोगों को याद है मटर के पौधे के, जो भी आप लोगों ने हाई स्कूल में याद किए थे वो भी आप लोग लिख सकते हैं। बिल्कुल एक्सपेरिमेंट है, साइंस है, बायो है, कोई भी चीज़ रटने वाली इसमें नहीं है। मतलब जो भी चीज़ आप लोग किताब में बायो में रखी है वो सैद्धांतिक है, मतलब थ्योरेटिकल पार्ट कुछ भी नहीं है, सब कुछ प्रैक्टिकल है, इसलिए साइंस में कुछ भी झूठ नहीं है। तो मेंडल ने अपने मटर के पौधे पर जो भी एडवांटेजेस बताए थे, जिसकी वजह से उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था सिर्फ और सिर्फ मटर के पौधे पे, क्यों किया था, वही चीज़ आप लोगों को कॉपी में लिखनी है, तो लिख डालिए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। Explain the law of dominance using a monohybrid cross. तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस नाम से ही लग रहा, ऐसा क्रॉस जिसमें मोनो का मतलब होता है सिंगल कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर वाले, लक्षण वाले पेड़ पौधों के बीच कराए जाने वाला क्रॉस। समझ में आ गई बात। सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, एक्सप्लेन कर देना है। क्या चीज़ एक्सप्लेन करनी है, लॉ ऑफ डोमिनेंस। अभी आप लोगों ने सीखा था मेंडल के तीन नियमों से एक नियम का नाम था लॉ ऑफ डोमिनेंस। डोमिनेंस से समझ में आ जाएगा आप लोगों को डोमिनेंट। तो डोमिनेंट क्या था, प्रभावी लक्षण थे। किसके थे, मटर के ही तो थे। मटर के पौधे के जो मेन लक्षण थे, प्रभावी लक्षण, जो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर मटर के पौधे में दिखाई दे रहे थे, उन्हें हम लोग बोलते हैं डोमिनेंट कैरेक्टर। तो उसी को यहाँ पर क्या करना है, एज ए मोनोहाइब्रिड क्रॉस को दिखाते हुए आप लोगों को मेंडल का पहला एक्सपेरिमेंट समझा देना है कॉपी में, सिंपल समझाना है। ध्यान रहे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार बोर्ड के एग्जाम में ये पूछा भी गया है, चाहे आप लोग सीबीएसई की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आईसीएसई की तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूपी बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं, एनसीईआरटी सभी में लागू है, इसलिए पढ़ते सब कुछ चलना है, कोई भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ। Briefly mention the contribution of the T H Morgan in the genetics. Genetics के बारे में तो आप लोग समझ ही गए होंगे, इतनी बड़ी बायोलॉजी की विज्ञान की एक शाखा है, the branch of biology in which we deals with the study of किस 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 चीज़ की स्टडी करते हैं, जेनेटिक्स में क्या करते हैं, इनहेरिटेंस कैरेक्टरिस्टिक के बारे में तो पढ़ते हैं, वही तो है क्या चीज़ जेनेटिक्स। लिख डालिए contribution of T H Morgan, ठीक है, बायोलॉजिस्ट थे, लिखते चले जाइए इनके बारे में, क्या दिया था इन्होंने जेनेटिक्स में, क्या चीज़ इन्होंने की थी, वही लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four, how is sex determined in human beings. किस प्रकार से सेक्सेस डिटरमाइंड होते हैं ह्यूमन बीइंग में, कैसे पता लगा लेते हैं कि मेल और फीमेल के बाद जो उनकी संतानें होंगी उसमें कितनी संतानें लड़के होंगे, कितने पुत्रियां होंगी, लड़कियां होंगी, यही तो बताना है, कैसे करोगे, ये समझ में आ गई बात। वही चीज़ आप लोगों को क्या करना है, क्रॉसिंग ओवर दिखाना है, मतलब क्रॉस बना के दिखाना है, उसी को बोलते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन। लिख डालिए कॉपी पे। आखिरी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार बोर्ड के एग्जाम में ये पूछा भी गया है और आने वाले एग्जाम में भी पूछा जाएगा, इसलिए समझ लीजिए what is Down syndrome. Explain कीजिए डाउन सिंड्रोम होता क्या है, ब्रीफली एक्सप्लेन करना है, मतलब समय तो कम है, पूरे टाइम आप लोगों को बायो के पीरियड में ये पेपर सॉल्व कर देना और विद इन अ पीरियड आप लोगों को एंड में क्या करना है, सेंड कर देना ये पेपर, मतलब 10 मिनट जो आप लोगों को रेस्टिंग के लिए दिए गए थे उसको भी यूज़ कर लीजिए, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड के एग्जाम में पूछे और ध्यान रखिएगा ट्वेल्थ दोबारा आने वाला नहीं है, जितनी तैयारी करनी है इसी साल कर लीजिए, पास हो जाएंगे आप लोग, ये तो गारंटी है, लेकिन परसेंटेज में दिक्कत आप लोग कर सकते हो अगर तैयारी नहीं करोगे तो। तैयारी करिए, अच्छी तैयारी करिए, 90% के ऊपर जाइए, मेरी ऐसी, अ, उम्मीदें हैं आप लोग और ज़्यादा कर सकते हैं स्कोर। बस खाली क्या करना है, मेहनत करनी थोड़ी सी, करिए मेहनत।